हेलो गाईज, वेलकम बैक टू आर चैनल लेट्समेक, आज की रेसिपी है ओनली 3 इंग्रीडियन्स फजी ओरियो केक की और क्रीम को भी मैंने बिस्किट से ही बनाया है, तो रेसिपी को घर में ट्राइ करने के लिए वीडियो को भी न स्किप किये पूरा देखिएगा, और च बिस्किट को अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए, और ये देखिए अभी अच्छे से ग्राइंड हो चुकी है, तब मैं बिस्किट के पाउडर में से एक चमच पाउडर निकाल ले रही हूं, और जो मैंने क्रीम निकाल के रखी ती उस पर रख दे रही हूं, बिस्किट क केक मोल्ड ले लिया है केक मोल्ड में मैंने अच्छे से हर जगा ओई लगा दिया है अब मैं इसमें एक चमच मैदा डाल रहे हूं मैदे को अच्छे से हर जगा फैला दें एक्स्ट्रा मैदे को हटा दें और ये देखे मोल्ड बिल्कुल रेडी है अब बैटर को मोल्ड में को अच्छे से टाप कर लें और ये देखिए अभी रेडी है कूकर की CT को निकाल के मैंने कूकर को अच्छे से प्रीहिट कर दिया था अब कूकर के बीचों बीच मैं एक केक स्टैंड रख रही हूं अब केक स्टैंड के ओपर केक मोल्ड रख दें कूकर का ठकन बंद कर दें कम से कम 30 मिनिट के लिए केक को अच्छे से बेक होने दें 30 मिनिट हो चुके हैं तो केक को तूदपिक की हल्प से चेक करें और ये देखिए केक अब बिलकुल रेडी है केक को अब इस तरह से नाइफ की हल्प से डिमोल्ड कर लें अब मोल्ड को थोड़ा सा ऐसे टैप करें और ये देखिए इस तरह आपका एजली केक निकल जाएगा ये देखे केक अब बिल्कुल रेडी है अब मैं पैन में जो मैंने क्रीम बचाई हुई थी वो डाल रही हूँ इसमें अब एक चौथाई कब मिल्क डाल दे अब सभी चीजों को मीडियम फिलेम पे अच्छे से पका लें मिक्षर को अच्छे से चलाते रहे वरना ये नीचे से चिपकने लगेगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत बूलिएगा और साथी साथ बेल आइकन भी दबा दीजिएगा और ये देखिए चौकलेट सॉस अब बिल्कुल रेडी है अगर आपको चौकलेट सॉस थोड़ा सो और थिक चाहिए हो तो आप इसे थोड़ी दर और पका लें किसी भी चीज की हल्ट से केक में इसको अच्छे से फेला दें और ये देखिए केक अब बिल्कुल रेडी है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ इसाथ बेल आइकन भी दबा दे ताकि मेरे सारे वीडियो की नोटिपेकेशन आपको मिलती रहे मेने दूसरे वीडियोस भी जरूर देखिएगा ठैंक्स पर वाचिंग माई वीडियो